Audio Jungle.
Katrina Kaif और vicky kaushal ने दो हज़ार इक्कीस की दिसंबर में शादी की थी। katrina kaif जो जल्द ही सिद्धार्थ चतुर्वेदी और ईशान खट्टर के साथ फोन भूत में दिखाई देंगी। कैट ने हाल ही में vicky kaushal के साथ अपने विवाहित जीवन के बारे में खुलासा किया और बताया कि भले ही ये उनके लिए एक बड़ा बदलाव है, लेकिन वो इस लाइफ को एंजॉय कर रही हैं। कैटरीना ने पिंक विला से बातचीत में कहा, शादी किसी की भी जिंदगी में एक बड़ा बदलाव होता है। शादी के बाद आप अपना जीवन एक व्यक्ति के साथ शेयर करते हैं, आप साथ साथ रहते हैं, ये वास्तव में बहुत सुंदर और अच्छा लगता है। कैट ने कहा कि उन्हें और विक्की को शूट शेड्यूल के कारण एक साथ ज़्यादा समय बिताने का मौका नहीं मिलता है, लेकिन इस समस्या का सामना सभी स्टार्स करते हैं जो शादीशुदा हैं। विक्की पिछले एक साल में अपनी शूटिंग की वजह से काफ़ी ट्रैवल कर रहे हैं। वो शूटिंग की वजह से बहुत दूर दूर रहे हैं, जैसा कि मैं रहती हूँ। मुझे लगता है कि हमेशा दो एक्टर के साथ ऐसा ही होता है जो इस प्रोफेशन में होते हैं, जहां लगातार ट्रैवल करना पड़ता है, आपको एक साथ कम समय मिलता है। कैटरीना ने कहा कि विक्की एक बहुत ही शानदार इंसान है। मुझे लगता है कि मेरे जीवन में ऐसा ही व्यक्ति होना चाहिए। vicky kaushal और katrina kaif ने दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में राजस्थान में एक बड़े समारोह में शादी की। दोनों ने कई सालों तक डेट किया, लेकिन वे अपने रिश्ते को लेकर हमेशा चुप रहे। कॉफी विद करण में कैटरीना ने शेयर किया कि जब उन्होंने एक साथ समय बिताना शुरू किया तो विक्की ने उनका दिल जीत लिया। कैट ने कहा, मैं उसके बारे में ज़्यादा जानती भी नहीं थी, वो सिर्फ एक नाम था जिसे मैंने सुना था, लेकिन कभी उससे जुड़ी नहीं थी। लेकिन फिर जब मैं उनसे मिली तो मैं अपना दिल हार बैठी। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिएगा और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ऐसे बॉलीवुड से रिलेटेड न्यूज़ आपको यहाँ पे मिलते रहेंगे।